CHARTIST ARTIST. Welcome to my videos. Disclaimer: consult your financial advisor before taking any position. Please take trade at your own risk. Content रहेगा आज के NIFTY 50 21,920 सपोर्ट। ये इंपॉर्टेंट लेवल, इंपॉर्टेंट जो लेवल है वो दिखा रहा हूँ गाइस। BANKNIFTY 47,054 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, एफ आई आई सेल कर रहा है। माई व्यू TECHNICAL CONCEPT में मैंने ड्रैगन फ्लाई डोजी लिया है। आप, अ, लेफ्ट वाले इमेज में यहाँ पे देखिए, आपको दिख रहा होगा, मैंने थोड़ा हाईलाइट भी किया हुआ है उसको। ये स्ट्रॉन्ग बुलिश सोलो कैंडल है, एक सोलो कैंडल का फॉर्म है, ये स्ट्रॉन्ग बुलिश है। अ, <clears throat> एक चांस है कल मार्केट अगर गैप अप खुलेगा अराउंड 47,000 के आसपास तो सीधा शॉर्ट होगा, और अगर नीचे खुला तो वहाँ से बाइंग हो सकता है। एक बार रिटेस्ट करने आएगा शायद डोजी के हेड तक, या तो फिर ये दूसरा जो एक मैंने ब्लू जोन रखा है उसके अंदर तक मार्केट आएगा, फिर कुछ मूव दे सकता है। बट मेरा एक ही ये है कि 400 पॉइंट की रेंज में मार्केट अभी फंसा है, तो मैंने इसलिए लिखा है कि साइडवेज मार्केट और स्कैल्पिंग डेज, मतलब स्कैल्प करना पड़ेगा, हायर रेट पे आप सेल करें और सपोर्ट पे बाय करिए। F I S selling NIFTY 50 300 points move expected था गाइस, उस दिन मैंने बताया था, बट उसमें से 200 पॉइंट तो आज ही कवर हो गए एक दो दिन में, मतलब ये कल मिल जाएगा, फिर शायद एक डाउन मूव आने का चांसेस मुझे लग रहा है, देखते हैं आगे। अ, BANKNIFTY ने अच्छा बाउंस दिखाया, 2 days TECHNICAL CONCEPT dragon fly doji है। गिफ्ट NIFTY का गाइस बता देता हूँ, कंसोलिडेट कर रहा है हेवीली, ये कल अपना साइडवेज मार्केट का बहुत चांसेस है। अ, डी आई बाइंग कर रहा है और एफ आई आई सेलिंग कर रहा है। इलेक्शन ख़त्म होने दो, डी आई का बाइंग कम हो जाएगा, एफ आई का सेलिंग शायद बढ़ जाएगा। ग्लोबल सेंटिमेंट्स अभी भी वेरी वेरी बुलिश है, एक्सट्रीमली बुलिश हो गया मार्केट गाइस, देखोगे तो आप सब बुलिश है। देखते हैं करेंसी, इसमें डॉलर घटा है आज, डॉलर इंडेक्स भी डाउन हुआ, डॉलर भी घटा है, बाकी सब करेंसी स्ट्रॉन्ग है। NIFTY 50 के इंट्राडे, अ, लेवल थे हमारे एक्सपायरी स्पेशल, बाईस जीरो पचास एक रेजिस्टेंस टच किया, अ, सेवेंटी एटी तक गया था, एटी पे से वो वापस बा-, नीचे आया है। अ, सपोर्ट 21,920 वहाँ तक आया ही नहीं मार्केट, अ, गैप अप खुल गया और वहीं पे रेंज बाउंड रहा। तो ये अपने लेवल थे, अभी भी यही पॉइंट है, 5 टाइम्स टू मैं बोलूँगा जो भी है, एक बार रजिस्ट कर सकता है मार्केट वहाँ पे, तो देखिएगा। स्विंग, स्विंग में मैंने रेजिस्टेंस 5 टाइम्स टू ऐड कर दिया है, और स्विंग कॉल साइड अगर किसी ने लिया है तो एक्टिव होगा उसका, मैंने खुद नहीं लिया है, अ, मेरा मिस हुआ है। अ, ये एक, अ, शायद थोड़ा एक बार रिटेस्ट कर ले वापस, मैं फिर बाद में लूँगा।
लेवल देख लीजिए गाइस, फाइव टाइम्स टू और five twenty eight. Five twenty eight एक स्ट्रॉन्ग सब रेजिस्टेंस है गाइस। फाइव ट्वेंटी एट से फाइव सेवेंटी सिक्स की रेंज स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, क्योंकि फाइव ट्वेंटी एट से मार्केट गिरा था। अभी उसके बाद ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड एक लिखना रह गया, twenty two four hundred touch करके भी मार्केट गिर सकता है अभी, और अगर इस बार गिरा तो ये अभी रुकेगा नहीं। BANKNIFTY इंट्राडे फोर्टी सिक्स फाइव एटी अभी सपोर्ट में हमने वापस डाल दिया उसको। सेकंड सपोर्ट फोर्टी सिक्स थ्री ट्वेंटी रहेगा uh, और वन एटी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। मेरे हिसाब से कल वन एटी आने के चांसेस लग रहे गाइस, अगर नीचे खुला तो। गैप अप खुल गया तो सेम स्टोरी रिपीट होगा, साइडवेज रहेगा मार्केट और ऐसे ही धीरे स्लोली स्लोली ऊपर जाएगा। बट ऊपर ऊपर बड़े रेजिस्टेंस है गाइस, forty seven zero fifty four, three thirty four और सेवन हंड्रेड। थ्री थर्टी फोर मेरे लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा ऐसा लग रहा है मेरे को, क्योंकि हमने स्विंग में टू एटी वन तक का दिया है रेजिस्टेंस, बट मेरे को लग रहा है थ्री हंड्रेड तक शायद स्टे, जो मार्केट ने फिनोमिना चेंज किया है, जनरली रेजिस्टेंस के पास जाके तुरंत नहीं गिरता है, उसको ब्रेक करके ऊपर जाके नीचे गिराता है। जैसे हमने एट एटी का रेजिस्टेंस दिया था तो फर्स्ट टाइम ब्रेक किया, फिर उसने रेजिस्ट किया है। चार्ट पे देखेंगे उसको। BANKNIFTY का स्विंग ये एक्टिव है स्विंग अपना forty six nine forty five nine sixty five strong support से काम किया, ऊपर गया, मार्केट ऊपर खुला। और मैंने कल लेवल दिया था फोर्टी सिक्स एट एटी, कल के वीडियो में देख लेना गाइस, तो एट एटी नाइन हंड्रेड के ऊपर चला गया मार्केट। अभी forty seven one eighty, two eighty one, three thirty, seven seventy, ये चार रेजिस्टेंस है गाइस। उसके बाद में टारगेट मिलेगा फोर्टी एट। मुझे थोड़ा एक डाउट है अभी, आ, लग रहा है ऊपर से मार्केट वापस एक बार रिवर्स आएगा क्या। अगर वो चैनल ब्रेक करके निकल जाएगा तो निकल जाएगा, मैं आपको चान, चार्ट पे चैनल दिखाऊंगा, वो चैनल ब्रेक करके सस्टेन किया तो निकल जाएगा, बाकी मार्केट वापस आ सकता है। तो चलते हैं चार्ट के ऊपर गाइस। ये BANKNIFTY का चार्ट है, मंथली चार्ट पे आ गए हैं। अभी इसके अंदर मैं दिखा रहा हूँ आपको कि ये एक चैनल है ब्लू कलर का, मैंने आज कलर चेंज कर दिया जिससे आपको थोड़ा इजी लगे। ये चैनल है, जिस चैनल में ये चल रहा है। मार्केट अगर ऊपर क्लोजिंग दे देगा ये मंथ के एंड में, अगर around forty seven zero forty three fifty four के ऊपर क्लोजिंग दे देगा एक्सपायरी के बाद, तो फिर अप्रैल का महीना फिर बुलिश हो सकता है। बट अगर यहाँ यहीं पे कहीं पे क्लोजिंग दिया, मार्केट ऊपर जाके नीचे आ गया, तो फिर एक बड़ा रेड कैंडल आ सकता है गाइस, फिर वो नीचे जाएगा तो फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड मेरा फिर पहला टारगेट हो जाएगा। मैंने बोला था कि स्विंग में मैं आपको एक बड़ा टारगेट दूंगा नीचे के साइड पे अगर जाता है तो, बाकी फिर ऊपर की साइड तो अपना फोर्टी एट एट हंड्रेड के आजू बाजू है ही टारगेट, और उस वो टूटा तो फिर पचास हज़ार। ये दो टारगेट मेरे अल्टीमेट अल्टीमेट टारगेट है, वो दो तीन महीना ले सकता है शायद इलेक्शन तक। ये जो <clears throat> एक ये जोन है यहाँ पे कॉनिकल जोन जो बन रहा है उधर मार्केट होल्ड कर सकता है, उसके अंदर एक महीना और निकाल सकता है, मई या जून में जाएगा। अभी थोड़ा वीकली व्यू बताता हूँ, फिर मैं आपको वन आवर पे लेके चलूँगा। ये वीकली सपोर्ट उसने लिया है, इसके बाद मैं स्मॉल टाइम फ्रेम पे लेके जाता हूँ तो गाइस आइडिया आएगा। डेली कैंडल है, ग्रेवस्टोन डोजी बना है, ग्रेवस्टोन डोजी है, थोड़ा नेगेटिव जैसा ही पेंडल कैंडल रहता है, बट देखते हैं कल अगर इसका नीचे आएगा तो ये ब्लू जोन में आ जाएगा। इसको मैं वन आवर में दिखा देता हूँ गाइस आपको, ये मैंने लिखा है अभी। अगर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट ऊपर ही खुल जाए, ऊपर खुले तो फिर एक नीचे का मुँह मिलेगा, क्योंकि फिर एक double bottom double top form हो जाएगा और फिर नीचे एक अपना रिटेस्ट पेंडिंग है ये डोजी का, या तो फिर ये गैप का, अगर वो गैप फिल कर दे तो अच्छा है। जनरली जब अप ट्रेंड स्टार्ट होता है तो कई <clears throat> हमने कई बार वो ऊपर खुलता है और ऊपर के ऊपर ही निकलते जाता है, गैप छोड़ के जाता है, और फाइनली एक रेड कैंडल आता है, सब गैप कवर कर लेता है। पूरे वीक का बता रहा हूँ, वीक की कैंडल। अभी देखो ये हमारा जो एक कंसेप्ट है 24 मूविंग एवरेज का ब्लू कलर का, उसको उसने ब्रेक किया था। कल मैंने बताया था कि उसको ब्रेक कर दिया है तो अभी ये ऊपर जाना चाहिए, तो उसने सीधा गैप अप ही इतना बड़ा ले लिया, इसलिए मैंने बोला था मेरा व्यू अभी अपसाइड है। मैं चाहता हूँ कि एक बार ये क्रॉस ओवर मिले, ये रेड कैंडल जो 50 मूविंग एवरेज का है आ, वो और ब्लू ये जो मूविंग एवरेज है, दोनों एक बार क्रॉस ओवर दे दे, रिटेस्ट करे, फिर अपना एक अच्छा खासा ट्रेड आ सकता है। अगर ये यहाँ से वापस गिरा तो फिर नेगेटिव हो जाएगा, फिर एक्सट्रीमली नेगेटिव हो जाएगा मार्केट, तो उसके लिए देखते हैं। बट अभी उसने सपोर्ट ब्यूटीफुली लिया है, इसलिए हम उसको अभी नेगेटिव नहीं मानेंगे। और आप देखोगे अभी भी सपोर्ट के अंदर है, भले ही रेड कैंडल बनाया बट सपोर्ट के अंदर है। नीचे खुला तो फिर फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड तक सीधा सीधा आएगा, थ्री सिक्सटी तक। आ, एक फाइव एटी का देखने का सपोर्ट ले लिया फाइव एटी पे, तो वापस ये कंसोलिडेट करते रहेगा और फिर ये पूरा दिन परेशान करेगा मार्केट। इसलिए ये मैंने लिखा है मार्केट फंस गया है अभी। एक मिनट मैं दिखाता हूँ गाइस ड्रॉ करके अगर किस तरीके से चांसेस है। अगर ये ऊपर खुलता है यहाँ पे कहीं पे फोर्टी सेवन थाउजेंड के कहीं पे भी एट एटी पे, तो एट एटी से ये सीधा सीधा नीचे आएगा। हो सकता है यहाँ पे ले, फिर यहाँ पे वापस बाउंस करे, फिर यहाँ पे टेस्ट ले, फिर यहाँ पे वापस डबल बॉटम बना के फिर ये ब्रेक करेगा, फिर ये ऊपर जा सकता है। ऐसा सीधा सीधा तो नहीं जा सकता, तो ये भी एक चांसेस है। और फिर ऊपर ऊपर इसका देखो, ये यहाँ पे रेजिस्टेंस एरिया है सब, ये पूरे रेजिस्टेंस है, वीकली रेजिस्टेंस है गाइस, इसलिए बड़े दिखेगा आपको। ये वीकली रेजिस्टेंस है, स्कैल्पिंग के लिए हमको छोटे छोटे वन आवर के रेजिस्टेंस देखने रहते हैं। मैं जनरली वीकली फॉलो करता हूँ तो वीकली देखता हूँ। तो ये एक अच्छा खासा एक बार सपोर्ट लेके ऊपर गया मार्केट और फिर उसने अंदर खींच लिया मार्केट को। अभी ये जो पूरी वीक्स है, ये सभी वीक्स, ये वीक्स के ऊपर रहना चाहिए मार्केट। अगर ये वीक्स के ऊपर रहा कल तो ही बुलिश होगा, नहीं तो ये वीक के अंदर नीचे घुस आ गया तो ये वापस ये ड्रैगन फ्लाई डोजी के हेड तक भी आ सकता है। तो वो लेवल रहेगा अपना one sixty forty six one eighty, वो लास्ट सपोर्ट है, तो उसके नीचे नहीं जाना चाहिए मार्केट, यहाँ से बाउंस कर लेना चाहिए। और मुझे लग मुझे लग रहा है कि थोड़ा चौपी रहेगा मार्केट, BANKNIFTY भी कल, क्योंकि उसने अच्छा खासा ब्रेकआउट तो दिया है। अभी देखते हैं अभी यहाँ से क्या करता है मार्केट। मुझे लग रहा है कि एक एक डाउन मूव पेंडिंग है तो हो जाए तो क्या एक अपना फिर एक बड़ा एक स्विंग ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं अच्छी क्वांटिटी के साथ। तो फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड तक तो एटलीस्ट आ जाना चाहिए। उसके बाद देखते हैं क्या करता है मार्केट। NIFTY देख लेते हैं गाइस, ये NIFTY का चार्ट है, स्मूथ है थोड़ा, रेजिस्टेंस मिला उसको आज, प्योरली एक इवनिंग स्टार बनाया गाइस। ये इसका रेजिस्टेंस का काम करेगा कल twenty two zero forty six. ये अगर इंट्राडे लेवल इंट्राडे कोई करता है इसके लिए twenty two zero forty six note कर लीजिए, यहाँ पे रजिस्ट कर सकता है मार्केट और सीधा सीधा नीचे आएगा, फिर एक टारगेट अपना ये मिल सकता है, फिर एट फिफ्टी फाइव तक का टारगेट है, फिर सौ पॉइंट दो सौ पॉइंट। हाँ, अगर ये इवनिंग स्टार के हेड पे ही खुल गया गैप अप होके तो समझ लेना स्ट्रेंथ चली गई, बेयर्स फंस जाएंगे फिर, क्योंकि उसने आज पुट लेके जो भी गए होंगे वो तो यही एक्सपेक्ट करेंगे कि डाउन मूव खुले, तो डाउन भी खुल सकता है मार्केट, गैप डाउन भी खुल सकता है। जिस तरीके से जिस तरीके से अभी मार्केट चल रहा है, लाइव मार्केट थोड़ा चॉपी मूव है, आ, कोई एक्सट्रीम बुलिश कैंडल नहीं बन रही है। चलो वो दिखाई देता हूँ मैं आपको गाइस गिफ्ट NIFTY में। देखो ये यहाँ पे कब से फंसा पड़ा है, ये कल का NIFTY है अपना, ये कल का NIFTY अपना फंस जाने वाला है। एक दो तीन चार पाँच छः घंटे चले गए, अनटिल एंड अनलेस मॉर्निंग में कुछ होता है। ठीक है गाइस, तो गाइस अभी <clears throat> अगर आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लग रहा हो तो आप दूसरे ट्रेडर्स को शेयर करिए। अच्छा मैं आपको एक वो ये वाला दिखा देता हूँ, ड्रैगन फ्लाई डोजी BANKNIFTY में बना था वो। जब मार्केट गिर रहा था तब उसने स्ट्रांगली ये ड्रैगन फ्लाई डोजी बनाया था एक घंटे में, और फिर मार्केट बुलिश हो गया। जैसे ही इसका हेड ब्रेक करता है गाइस, ट्रेड ले सकते हो और इसका फिफ्टी परसेंट अगर आप इसको अगर देखो फिबोनाची में ले लेता हूँ थोड़ा मैं, इसको अगर आप फिफ्टी परसेंट ले लीजिए तो फिफ्टी परसेंट तक का एसएल रख सकते हो। फिफ्टी परसेंट से नीचे जाए तो ही आप छोड़ना मार्केट जब भी बने अभी ड्रैगन फ्लाई डोजी, ये आपके लिए एक परफेक्ट कैंडल है। ये सोलो कैंडल है but one man army candle होती है गाइस। ये चार पाँच घंटे इसका असर आराम से चलता है, बड़ी बड़ी कैंडल बनाता है। पांच कैंडल तो आप पकड़ के चलिए, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः कैंडल चली है इसमें। ये dragon fly doji very strong candle है। सिमिलरली अगर ऐसा उल्टा बन जाता है तो वो ग्रेवस्टोन डोजी बन जाता है, तो वो थोड़ा बेरिश कैंडल है।
मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कल यहाँ पे मार्केट थोड़ा पूरा कंसोलिडेट करेगा। अगर डे टाइम फ्रेम पे देखोगे आप BANKNIFTY, तो जैसे ये फंसा था राउंड में, वैसे ये फंसने के चांसेस हैं। अभी ये फंसेगा मार्केट इधर, क्योंकि जिस तरीके से मार्केट बिहेवियर है अभी लॉन्ग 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 वीक्स बना रहा है कि मार्केट को ही पता नहीं किस साइड जा रहा है, दोनों साइड मूव करा रहे हैं, बराबर है गाइस। इसमें सिर्फ ऑप्शन रिटेल ट्रेडर को फंसाया जा रहा है, बाकी किसी को नहीं, ठीक है गाइस। अगर वीकली ट्रेड लेते हो तो कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आप daily ट्रेड कर रहे हो, इंट्राडे कर रहे हो, तो एवरी स्कैल्प ही करना पड़ेगा और इसके लिए आपको लंबे लंबे ट्रेड नहीं मिल सकते। ओके गाइस, तो please like share and subscribe, और बाकी सब रिटेल ट्रेडर को मेरा वीडियोस भेजिए जिससे मेरा रीच बढ़े और उनको हम लॉस से बचा पाए। Thank you.